नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vijay Kumar giri और मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Suga Classes for Agriculture. दोस्तों, आज हम सब लोग Fundamentals of Horticulture का नौवां लेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा Kitchen Garden क्या होता है। Kitchen Garden के इंट्रोडक्शन के बारे में बताऊंगा, इसको कैसे लगाते हैं, इसे Kitchen Garden कहते किसको हैं, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, ठीक, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Kitchen Garden की स्टडी। देखो, सबसे पहले क्या होता है, पहले इसको जान लेते हैं कि Kitchen Garden होता क्या है। देखो, घर के आसपास में अगवाड़े या पिछवाड़े थोड़ी बहुत जगह बची रहती है, ठीक, तो वही जो थोड़ी बहुत जगह बची रहती है उसी जगह में हम थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी क्यारियाँ बना लेते हैं और उन्हीं क्यारियों में हम सब्जियों को उगाते हैं, जिससे हमें खाने के लिए ताज़ी सब्जियां मिल जाएं, ठीक। तो उसी को हम कहते हैं Kitchen Garden, यानी कि अपने किचन के लिए सब्जियों को उगाना, केवल अपने कंजम्पशन के लिए, ठीक, केवल खुद खाने के लिए सब्जियां उगाना। जैसे मान लो चार पांच परिवार हैं, ठीक, एक परिवार में, सॉरी, एक परिवार में चार पांच लोग हैं, ठीक, तो सभी चार पांच लोग हैं तो वो क्या करेंगे कि अपने घर के आगे पीछे या कहीं भी थोड़ी सी जो जगह बची रहती है घर बनने के बाद, गांव में तो अक्सर ही, शहर में मान लो नहीं बचा रहता लेकिन गांव में तो रहता ही है, तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं कि जो थोड़ी जगह बची रहती है उसी में ताज़ी ताज़ी सब्जियों को उगाते हैं, जिससे वो ताज़ी सब्जियाँ कंज्यूम कर पाएँ अपने उपयोग के लिए, ठीक। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, Kitchen Garden, अपने किचन के उपयोग के लिए सब्जियों को उगाना, ठीक। Production of vegetable for their own kitchen, अपने किचन के लिए सब्जियों को उगाना या फॉर their own consumption, अपने खुद को खाने के लिए सब्जियों को उगाना ही होता है Kitchen Garden. अब इसमें देखो क्या होता है, fruit and vegetable play an important role in the balance diet for human being by providing not only the energy rich food but also provide vital protective nutrient. जो फ्रूट और वेजिटेबल होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एक बैलेंस ह्यूमन डाइट में, यानी कि आदमी जो खाता है उस चीज़ में जो भोजन हम लोग करते हैं उसमें फ्रूट और वेजिटेबल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये हमें एनर्जी भी देते हैं, एनर्जी के साथ साथ ये हमें प्रोटीन भी देते हैं और प्रोटेक्टिव न्यूट्रिएंट भी देते हैं, जिससे हमें बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी प्रदान होती है, ठीक। तो ये फ्रूट और वेजिटेबल बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं हमारे फूड के। अब देखो, in order to make available the requisite Quantity and kind of fresh fruit and vegetable every day to a family, it is better to have a nutrition garden to grow them in the house premises. कह रहा है कि एक न्यूट्रिशन गार्डन हमारे पास होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? जिससे कि हमें फ्रूट्स, फ्रेश फ्रूट और वेजिटेबल हर दिन मिलता रहे। हम बाज़ार से जो सब्ज़ी लेके आते हैं वो कम से कम कम से कम 36 से 48 घंटे पुरानी सब्ज़ी होती है। मार्केट में आने से पहले, हमारे लोगों के घर में आने से पहले वो 36 घंटे या 48 घंटे, कभी-कभी तो 3 दिन तक वो गुजार चुकी होती है सब्ज़ी। और जो सब्ज़ी हम फ्रेश कंज्यूम करते हैं उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू अच्छी होती है, वो डिटेरियोट नहीं होता है, उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। ठीक, तो सब्जी बाज़ार से लेने के बजाय अगर हम Kitchen Garden में उगाएं तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। Fruit and vegetable obtained from market lack freshness and deteriorate in the food value beside their exorbitant price. कह रहा है कि एक तो जब हम बाज़ार से सब्जी लाते हैं तो कभी-कभी बाज़ार में प्राइस जो उसकी होती है वो भी ज़्यादा हो जाती है, ठीक, तो हमें महंगी सब्जी भी खरीदनी पड़ती है। उसके साथ-साथ जो बाज़ार की सब्जियां होती हैं उनमें फ्रेशनेस की लैक होती है, मतलब फ्रेशनेस की कमी होती है, तरोताज़ी सब्जियां हमें नहीं मिल पाती हैं। और कभी-कभी डिटेरियोरेट भी होने लगता है। जानते हो कैसे? जैसे अभी मटर खरीदने जाओ, 1 किलो मटर तुम खरीदने जाओ तो उसमें क्या करते हैं कि नीचे इधर रख दिया परसों वाला मटर और ऊपर आज का रख दिया ताज़ा मटर, ठीक। और जब जब जाओगे कि कहोगे भैया 1 किलो मटर दे दो, तो क्या करेगा, यहाँ से ऐसे लगाएगा और इसे निकाल लेगा। अब यहाँ ऊपर वाला तो ऊपर तो सब अच्छा अच्छा तुम्हें मटर दिखेगा और नीचे गड़बड़ मटर दिखेगा। वो पन्नी में कायदे से पैक कर देगा, जब घर पे लाओगे देखोगे आधा खराब हो चुका है, आधे में फफूंद लग गया है, समझ गए। तो डिटोरिएट हो चुका होता है या कुछ ना कुछ तो उसमें डिटोरिएशन हो ही जाता है, क्योंकि 2-3 दिन की सब्जियां पुरानी मानी जाती हैं, 2-3 दिन की सब्जियां कंजम्पशन के लिए उतनी अच्छी नहीं मानी जाती। हाँ, जैसे मान लो शहर का एरिया है जहाँ पर हम ये नहीं कर सकते, हमारे पास मजबूरी है, तो वहाँ पर तो हमें मजबूरी है भाई मार्केट के ऊपर डिपेंड रहना। लेकिन जहाँ पर ऐसा है वहाँ पर हम कर सकते हैं। जहाँ पर हमारे पास ज़मीन है थोड़ी बहुत, तो वहाँ हम किचन गार्डनिंग कर सकते हैं। Therefore the best quality of the fresh produce can be had from one's own nutrition garden as the time interval between the harvest and the consumption become the least. इससे क्या होता है कि अगर हम Kitchen Garden में सब्जी लगाएंगे तो सब्जी को तोड़ने में और सब्जी बना के खाने में ज़्यादा से ज़्यादा का 3 घंटे 2 घंटे का टाइम लगता है, इतना ही अंतर रहता है। सब्जी जैसे मान लो गोभी की सब्जी बनानी है, शाम को गए तोड़ के लाए, शाम को सब्जी बनानी है 7 बजे, गए तोड़ के लाए 7 बजे, धुले उले बनाए, 7:30 8 बजे तक खा ली, 1-2 घंटे में बिल्कुल ताज़ी ताज़ी सब्जी पेट में चली गई। तो ये हमारे पास सबसे अच्छा तरीका होता है और सबसे अच्छा इसकी ये खासियत होती है किचन गार्डनिंग करने के लिए। अब working in a garden become a pleasure, garden में काम करना एक सुख का, सुख की अनुभूति होती है। जैसे कुछ लोग होते हैं, क्या होते हैं, साठ सत्तर साल के जब बुढ़े हो जाते हैं, उनके पास कुछ काम धाम रहता नहीं है, ठीक, वैसे कुछ बड़े काम कर नहीं सकते, मेहनती काम वो कर नहीं सकते, तो इसीलिए वो क्या करते हैं कि थोड़ा शांति उनको मिले, थोड़ा अपना टाइम भी पास हो जाए, तो वो किचन गार्डनिंग कर लेते हैं। बढ़िया, थोड़ी देर उसमें एक दो घंटे रोज़ काम करते रहे तो उनका टाइम भी पास हो गया, और थोड़ा थोड़ा काम करने से हेल्थ भी उनकी अच्छी है और सुख तो मिल ही रहा है खेती करने में, ठीक, एक इंस्पिरेशन भी होता है, ठीक। It means of creation and a possible family enterprise in which all member have due share to spend a leisure hours. क्या कह रहा है कि इसमें क्या होता है कि एक छोटा सा व्यवसाय हो जाता है, एक व्यवसाय नुमा छोटा सा हो जाता है जिसमें पूरा पूरा परिवार उसमें लग जाता है खेती में। जैसे कि मान लो अभी पाँच अभी पाँच छः कोहा बनाया, मतलब मान लो एक दो बिस्वा की है, बहुत थोड़ा सा सौ स्क्वायर मीटर का हमारे पास क्या है, ज़मीन है, तो इतना ज़मीन हमारे पास बहुत है। इतनी ज़मीन में हमने किचन गार्डन कर दिया, थोड़ी देर पोता कर रहा है, थोड़ी देर खुद कर रहे हैं, थोड़ी देर बाबा कर रहे हैं, थोड़ी देर बीबी कर रही है, ठीक, तो थोड़ा थोड़ा सब लोग कर रहे हैं, तो इसी से आसानी से हमको ताज़ी सब्जियां भी मिल जा रही हैं और बचत भी हो रही है, जो ज़मीन पड़ी है उसकी भी बचत, पैसे की भी बचत, ताज़ी सब्जियां भी मिल रही हैं, ढेर सारे फ़ायदे हैं, ठीक। अब देखो, the whole family can engage in it, पूरी फैमिली इसमें इंगेज हो सकती है। Where no great technical skill is require, इसमें कोई बहुत बड़ी टेक्निकल स्किल की भी आवश्यकता नहीं है कि आपको गुड़ाई कैसे करनी है, निकाई या रोपाई या ट्रेनिंग प्रूनिंग, बहुत बड़ी स्किल की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा किसी जानकार आदमी से थोड़ा थोड़ा, अगर बिल्कुल ही नहीं पता है तो थोड़ा बहुत किसी अगल बगल वाले जानकार आदमी से पूछ लो, उतना बता देगा, नहीं तो फिर इधर उधर से देख लो, इंटरनेट से देख लो और देख के जान जाओ कि हाँ कैसे क्या लगाया जाता है। बहुत ज़्यादा स्किल की आवश्यकता नहीं है, हर आदमी कर सकता है। The land available with within the compound of the resident building can be utilized for laying out a nutrition garden. जो रेजिडेंशियल एरिया होती है हमारी, उसके आसपास की जो ज़मीन पड़ी होती है उसको हम लेआउट कर सकते हैं न्यूट्रिशन गार्डन बनाने में। न्यूट्रिशन गार्डन को ही किचन गार्डन भी बोलते हैं। Which would help to take proper care, harvesting, irrigation and other operation. अगर हमारे घर के आसपास रहेगा तो हम हार्वेस्टिंग, इरिगेशन और अदर ऑपरेशन भी आसानी से कर सकते हैं। जो घर का वेस्ट पानी होता है, जो नहाने में, बर्तन धोने में, सब्जियों धोने, सब्जी धोने में, ये सब जो पानी वेस्ट हो जाता है इसको हम रिसाइकिल भी कर सकते हैं। कैसे? Kitchen garden में उस पानी को हम सिंचाई में लगा सकते हैं। ठीक, जैसे मान लो अब साबुन और सर्फ जो है इसको तो अगर पानी में है तो ये ज़्यादा नहीं प्रेफर किया जाता है कि खेत में जाए। बाकी जैसे जो नहाने का शुद्ध पानी है, जैसे जो नहाते हैं हम बिना साबुन लगाए वो पानी है, सब्जियों के धुलने में जो पानी लग रहा है, ठीक, या जो जैसे मान लो टंकी जब हम भरते हैं तो टंकी का पानी भी थोड़ा थोड़ा वेस्ट होता ही है। जब तक टंकी भर नहीं जाती, पानी गिरने नहीं लगता, तब तक लोग टंकी बंद नहीं करते हैं। तो जो पानी की टंकी होती है उसका जो वेस्ट पानी टंकी में भरने के बाद गिर जाता है उसको भी हम इरिगेशन में यूज कर सकते हैं। ठीक, तो इससे रिसाइकलिंग कायदे से हो जाती है, मैक्सिमम यूज़ कर लेते हैं हम जो हमारे पास पानी होता है। Big tree should be planted toward the northern side of the garden and they will not only shade the vegetable but the root may compete for moisture and nutrient if planted in between. कह रहा है कि हमें कभी भी, देखो एक चीज़ ध्यान रखना, कभी भी हम अगर पेड़ लगा रहे हैं और पेड़ केवल एक ही साइड में लगाना है तो हम कहाँ प्रेफर करते हैं, हम नॉर्थ साइड में प्रेफर करते हैं। जे देखो जैसे ये होता है, ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट और ये होता है वेस्ट। ठीक, अब देखो जैसे मान लो हमारे पास ये क्या है, एक Kitchen garden है। अब सूर्य किधर से निकलेगा, सूर्य ईस्ट है तो यहाँ से निकलेगा, यहाँ से। अब सूर्य यहाँ से निकल के ऐसे ऐसे जाके यहाँ अस्त होगा, तो अगर हम पेड़ को यहाँ पर लगाएंगे तो इसकी छाया यहाँ पड़ेगी जब सूर्य निकल रहा होगा, तो यहाँ पे जो हमारी फसलें हैं वो नुकसान करेगा क्योंकि उसको प्रकाश बराबर नहीं मिल पाएगा। अगर यहाँ पर हम पेड़ लगाएंगे तो इनकी छाया यहाँ जाएगी, तब भी पौधों को नुकसान ही है। अगर यहाँ पर हम पौधे लगाएंगे तो यहाँ छाँव जाएगा, तब भी नुकसान है पौधों को। लेकिन अगर इस साइड हम लगाते हैं तो इस साइड में यहाँ पर पत्तियाँ अपना प्रकाश ले लेंगी, जो यहाँ पर हम सब्जियाँ लगाए हैं सब्जियाँ भी यहाँ से लाइट ले लेंगी, और यहाँ चूँकि पौधे ऊंचे रहते हैं तो पौधे भी अपना लाइट ले लेंगे, तो इससे दोनों का फ़ायदा है। हमें एडिशनल क्या मिल जाता है, इनकम मिल जाती है, हमें लकड़ी भी मिल जाती है जलाने के लिए या फर्नीचर बनाने के लिए या, या कह सकते हैं बेचने के लिए। लकड़ी जैसे बड़ी हो जाए तो उसको बेच भी हम सकते हैं। तो ये सब हमारे पास एडिशनल इनकम हो जाता है। और इसके साथ साथ हमें ताज़ी हवा भी मिलती रहती है। घर के आसपास अगर पेड़ लगा हो तो ताज़ी हवा बराबर मिलती रहती है। तो ये सब इम्पोर्टेंस होता है Kitchen garden. ठीक, अब देखो, a model nutrition garden generally consist of growing vegetable and fruit earlier separately और इन कॉम्बिनेशन। कह रहा है एक मॉडल जो होता है, आदर्श जो न्यूट्रिशन गार्डन होता है, इसमें या तो आप वेजिटेबल लगा सकते हैं या फ्रूट लगा सकते हैं या दोनों लगा सकते हैं। ठीक, thus the plan of growing vegetable and fruit has be has to be integrated In a most beneficial manner. कह रहा है कि अगर हम वेजिटेबल और फ्रूट दोनों को एक साथ लगा रहे हैं तो ये सबसे अच्छी बात होती है। क्यों? क्योंकि हमें फ्रूट भी समय समय पे मिल, जैसे अमरूद लगा दिया तो अमरूद भी समय समय पे मिल गया, आम लगा दिया आम भी मिल रहा है, तो दो पौधे लगा दिए, एक लगा दिया नींबू तो हमें नींबू भी मिल रही है और साथ साथ में सब्जी भी मिल रहा है, तो ये और सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है अगर दोनों हम मिला के बोएं। The size of the garden में depend on the area available. जो साइज होता है गार्डन का कि कितना बड़ा हम गार्डन रखें, Kitchen Garden छोटा बड़ा, तो सबसे पहले तो देखा जाता है हमारे पास ज़मीन कितनी है। अगर हमारे पास जितनी ज़मीन है उतनी ज़मीन में हम करते हैं। जैसे मान लो कि बहुत ज़्यादा ज़मीन है तो बहुत ज़्यादा ज़मीन में तो हम Kitchen Garden कर नहीं सकते। Kitchen Garden केवल उतना ही किया जाता है जितना अपने खुद के कंजम्पशन के लिए होता है, मतलब पूरा पर, परिवार खा ले, हमको बेचना ना पड़े। बेचेंगे तो, तो कॉमर्शियल हो जाएगा वो। The size of garden may be depend on the area available in the compound, compound, the time available for its care. और हमारे पास कितना टाइम है उसकी केयर करने के लिए। ऐसा नहीं कि हम दिन भर ड्यूटी करते हैं, रात को नौ बजे आते हैं, सुबह छः बजे जाते हैं, तो उसकी केयर ही नहीं कर पाएंगे। तो हमारे पास टाइम कितना है ये भी डिपेंड करता है कितना बड़ा हम एरिया लगाएं। And daily requirement of fresh fruit and vegetable of the family, हमारे फैमिली के लिए कितना फ्रेश वेजिटेबल और फ्रूट की आवश्यकता है, ठीक, केवल उतना ही। अगर हम बेचने पे आए तो ये कॉमर्शियल हो जाएगा, तो Kitchen Garden नहीं रह जाएगा। अब क्या कह रहा है, to meet the demand of vegetable for an average family, पाँच से छः अगर मेंबर हैं तो 200 स्क्वायर मीटर की एरिया सफिशेंट होती है। ठीक, कितनी मीटर स्क्वायर एरिया, 200 स्क्वायर मीटर की एरिया ये सफिशेंट होती है। ठीक, यानी कि 14 मीटर आप लंबा कर सकते हैं और 14 मीटर चौड़ा अगर आपके पास इतना एरिया है तो ये इनफ होता है। 200 स्क्वायर मीटर की area is enough for the kitchen garden if the family member is available in five और सिक्स इन नंबर। ठीक, अगर पाँच से छः आदमी हैं तो 200 स्क्वायर मीटर एरिया ठीक है। और 300 ग्राम प्रोड्यूस करना है, to produce 300 gram of vegetable per day, हर दिन 300 gram vegetable all the year around about 50 square metre area is required. हमें 300 ग्राम सब्जी रोज़ उत्पन्न करने के लिए 50 स्क्वायर मीटर एरिया की आवश्यकता होती है। ठीक, 50 स्क्वायर मीटर एरिया समझ रहे हो कि हमको 300 ग्राम सब्जी एक आदमी को रोज़ खाना चाहिए, एक आदमी को 300 ग्राम सब्जी खानी चाहिए रोज़, ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक आदमी को 300 ग्राम सब्जी खानी चाहिए और ये रोज़ अगर हम 300 ग्राम सब्जी निकालें तो अगर हमारे पास 50 स्क्वायर मीटर एरिया की जगह है तो इसमें हम 300 ग्राम सब्जी उगा सकते हैं। मतलब आप ऐसे एवरेज लगा सकते हैं कि अगर एक आदमी है तो 50, दो आदमी है तो दो सौ। ऐसे अगर चार आदमी हैं तो सॉरी एक आदमी है तो पचास, दो आदमी हैं तो सौ, चार आदमी हैं तो दो सौ, ऐसे पाँच छः आदमी हो गए तो भी दो सौ। ऐसे जैसे जैसे बढ़ते जाते देखो मैथ का नियम इस पर अच्छे से लागू नहीं होता, ठीक। यहाँ अगर एक आदमी के लिए पचास है तो दस आदमी के लिए पाँच सौ, ऐसा नहीं होता। पाँच सौ में आप पंद्रह आदमियों का उगा सकते हैं, तो ये चीज़ होती है, ठीक। थोड़ा एवरेज में ऐसे लगा लिया जाता है। Depend on the space available and the family size and planning may be done earlier for a big और मीडियम और स्मॉल साइज गार्डन। हमारे पास कितना स्पेस अवेलेबल है और हमारी कितनी फैमिली की साइज है, हमारी फैमिली में कितने लोग हैं, कभी दस होते हैं, कभी पंद्रह होते हैं, कभी चार होते हैं, कभी दो ही होते हैं, कभी बीस बीस पच्चीस पच्चीस फैमिली होती है, और हमारे पास कितनी ज़मीन है, ये सबको हम कायदे से कैलकुलेट करके तब फिर हम अपना गार्डन बनाते हैं, चाहे वो बड़ा हो, चाहे मीडियम साइज का हो, चाहे स्मॉल साइज का गार्डन हो, ठीक। अब देखो guidelines and principle in planning nutrition garden. Nutrition garden को बनाने के लिए कौन-कौन से गाइडलाइन है और कौन-कौन से प्रिंसिपल हैं जो हमें गार्डनिंग करने करते समय देखा देखना चाहिए। It is convenient to lay out rectangular plot than a square plot. हमें जो kitchen garden जो हम बनाते हैं वो स्क्वायर प्लाट की जगह पे रेक्टेंगुलर प्लाट होना चाहिए, ठीक। यानी कि वर्गाकार की जगह पर वर्गाकार की जगह पर आयताकार प्लाट हमें बनाना चाहिए। वर्गाकार ऐसा होता है लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर होती, आयताकार कुछ ऐसा होता है, ठीक। तो हमें आयताकार बनाना चाहिए plot. Garden should be well protected with suitable fencing. कायदे से किनारे से बाड़ लगानी चाहिए। जैसे अभी मान लो बहुत वीआईपी आदमी है तो कहो घर पे बढ़िया किनारे किनारे चारों तरफ से दीवार लगाए हो छोटी सी, लेकिन बहुत ज़्यादा ऊंची दीवार हो जाएगी तो उससे धूप जो आती है सनलाइट वो भी रोक लेगा, तो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है कि हम तार की फेंसिंग करें। तो ये चीज़ हो गई, फेंसिंग बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पता चले कुत्ते बिल्ली आई उसको तोड़ दिया, या अभी अगल बगल के आदमी आए उसको रात में तोड़ के चुरा के लेके चले गए, या जानवर आके खा गया, तो ये सब होता है। Perennial vegetable like curry leaf जो करी करी पत्ता होता है, ड्रम स्टिक सहीजन जो होता है, and quick flowering quick growing fruit tree जैसे पपाया, बनाना एंड लाइम, नींबू, बनाना, पपाया और ड्रम स्टिक यानी सहिजन और करी लीफ जो कढ़ी पत्ता होता है, should be planted along the border. ये बॉर्डर के किनारे किनारे हम लगा सकते हैं। कौन से किनारे? बॉर्डर के किनारे मतलब उत्तर साइड में ज़्यादा प्रेफर करेंगे क्योंकि ये पौधे हैं, ये ट्री हैं, ठीक। तो इसको हम नॉर्थ साइड में ही प्रेफर करेंगे। पेरेनियल वेजिटेबल लाइक कोकिना, चाऊ चाऊ, ये कोकिना और चाऊ चाऊ एक प्रकार की पेरेनियल वेजिटेबल होती है, इनकी हिंदी हमें भी नहीं पता है, इंग्लिश में ही है, जानते हैं। तो ये कोकिना और चाऊ चाऊ पेरेनियल वेजिटेबल हैं, ये भी हम लगा सकते हैं अपने kitchen garden में।
अब लॉन्ग ड्यूरेशन वेजिटेबल जैसे टेपियोका, एलिफेंट फुट याम, टेपियोका और एलिफेंट फुट याम ये होता है जो कान होता है, कान, घुइया, अरवी, बंडा, इन सब चीज़ को हम लगा सकते हैं, ठीक। हाथी चौक लगा सकते हैं, इसी को एलिफेंट फुट याम कहते हैं, जो दिवाली के दिन खाया जाता है। हाथी, हाथी चौक, उसे कुछ लोग हाथी चौक कहते हैं, कुछ लोग याम कहते हैं, कुछ लोग क्या कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं इसको कान बोलते हैं। ये दिवाली के दिन खाया जाता है, इसका भरता बना के बहुत अच्छा लगता है। लेकिन इसमें चरपराहट होती है, जो पुरानी बहुत रेयर वैरायटियाँ होती हैं उनमें चरपराहट होती है। और जो लेटेस्ट अभी कुछ वैरायटियाँ यहाँ नरेंद्र देव यूनिवर्सिटी से निकाली गई हैं, कुमारगंज फैजाबाद उत्तर प्रदेश से, यहाँ से जो वैरायटियाँ निकाली गई हैं उनमें चरपराहट कम होता है, वो कंजम्पशन के लिए बहुत अच्छी होती हैं। इनकी चरपराहट को कम करने के लिए इसमें हम इमली की पत्ती डाल देते हैं, ठीक। तो इनकी जो चरपराहट होती है वो कम हो जाती है। इमली की पत्ती डाल के इसको उबाल दो तो इसकी चरपराहट कम हो जाएगी। अब देखो और क्या प्रिंसिपल है, suitable short duration compound crop such है, जैसे शॉर्ट ड्यूरेशन की कुछ क्रॉप जैसे radish, beetroot, carrot etcetera can be grown, इसको हम ग्रो कर सकते हैं। Long duration crop, this crop can be grown on the bunds, इसको हम बंड्स पे उगा सकते हैं। जो लॉन्ग ड्यूरेशन की क्रॉप है इसको हम कहाँ उगा सकते हैं, बंड पर। बंड समझते हो, मेड़ पर, मेड़ पर हम लगा सकते हैं लॉन्ग ड्यूरेशन की क्रॉप। और जो शॉर्ट ड्यूरेशन की क्रॉप है उसको हम क्यारी बना के लगा सकते हैं। Crop rotation should be follow in such a way so that each plot will be planted with legume vegetable at once in two year and also seen that at least four to five kind vegetable are always available. हम Kitchen Garden में क्या करते हैं कि दो साल के अंदर एक क्यारी में कम से कम मटर या कोई दलहनी फसल ज़रूर लगाते हैं, क्योंकि दलहनी फसल जो होती है ये जो मिट्टी होती है इसकी उर्वरा शक्ति को, इसकी प्रोडक्टिविटी को, फर्टिलिटी को, मिट्टी की फर्टिलिटी को ये इम्प्रूव करती है, ठीक। तो दो साल में कम से कम एक बार हमें दलहनी फसल लगानी चाहिए क्यारी में। ऐसा नहीं कि पूरे पूरे Kitchen Garden में एक बार दलहनी फसल, नहीं, ऐसे नहीं। पता चला इस, इस Kitchen Garden में इस क्यारी में अब की बार लगा दिया मटर दलहनी फसल, अगली बार इसमें लगा दिया, अगली बार उसमें लगा दिया। दलहनी फसल में मटर, बाकला या सेम, इन चीज़ों को आप लगा सकते हैं। अब देखो जो Kitchen Garden होता है इसमें चार से छः प्रकार की वेजिटेबल हरदम उपलब्ध होनी चाहिए, क्योंकि अगर केवल एक ही प्रकार की वेजिटेबल लगाओगे तो एक समय पे इतनी ढेर सारी वेजिटेबल हो जाएगी, उसको खाते खाते उब जाओगे, और एक समय रहेगा कोई वेजिटेबल ही नहीं रहेगी कोई। तो चार से छः प्रकार की वेजिटेबल रखो कि बार बार वेराइटी भी मिलती रहे और थ्रू आउट द ईयर आपको ताज़ी सब्जियां मिलती रहे। One plot should be kept reversed reserve for nursery for raising nursery seedling. हमें एक छोटा सा प्लाट रिजर्व में रखना चाहिए नर्सरी उगाने के लिए। जैसे मान लो टमाटर की नर्सरी है, प्याज की नर्सरी, गोभी की नर्सरी, पात गोभी की नर्सरी, फूल गोभी की नर्सरी, मिर्च की नर्सरी, जो हमें छोटी मोटी नर्सरी उगानी होती है, इसको हमें एक छोटी सी नर्सरी की क्यारी अलग से बनाई रखनी चाहिए कि हाँ नर्सरी उगाना भी आसानी से हो जाए। Knowledge of planning season is essential in planting the cropping pattern. हमें प्लानिंग टाइम भी पता होना चाहिए कि हम कौन सी फसल कब लगाते हैं, नहीं तो पता चला कि जून जुलाई के मौसम में मटर लगा दो तो होगा नहीं होगा, समझ गए। ये सब चीज़ें होती हैं, ये भी हमें थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए। The entire plot should be divide into a number of small plot. जो पूरा प्लाट है इसको हम डिवाइड करते हैं कई नंबर में, छोटे छोटे प्लाट में, सब प्लाट में। The size of number, the size and numbers of sub plot can be decide based on area available, family size, crop choose and convenience. हम अपने हिसाब से, अपने कन्वीनियंट के हिसाब, अपने सुविधा के हिसाब से, या फैमिली की कितनी कितनी बड़ी फैमिली है, या हमारे पास ज़मीन कितनी है, इन सबको ध्यान में रखते हुए, या हमें कितने प्रकार की सब्जियां उगानी है, दस प्रकार की, पाँच प्रकार की, दो प्रकार की, चार प्रकार की, उस हिसाब से, या कौन सी सब्जी को हमें ज़्यादा आवश्यकता है। जैसे कुछ लोगों को गोभी की सब्ज़ी अच्छी लगती है तो गोभी की थोड़ी क्यारी बड़ी कर दो, कुछ लोगों को सेम की सब्ज़ी अच्छी लगती है तो सेम की क्यारी थोड़ी बड़ी कर दो। तो ये सब करके हम उसमें सब पैटर्न, सब प्लॉट बना सकते हैं। पूरा जो एक बड़ा सा प्लॉट होता है Kitchen Garden का, उसमें छोटे छोटे सब प्लॉट बना के हम कायदे से खेती कर सकते हैं। और देखो, वन और टू कंपोस्ट पिट, एक या दो छोटे से कंपोस्ट पिट भी हमें रखने चाहिए, ठीक। जो shady corner of the garden, जहाँ पर जैसे घर के अगर किनारे बनाए रहोगे तो घर के किनारे धूप, घर की जो छाँव है वो पड़ेगी ही पड़ेगी किचन पे, ठीक। जैसे पूरब साइड में अगर मान लो दक्षिण साइड में तुमने लगाया है तो दक्षिण साइड में तो नहीं पड़ेगा। अगर घर के दक्षिण साइड में क्यारी है तब तो छाँव छाँव नहीं जाएगी, नहीं तो अगर उत्तर साइड, पूरब या पश्चिम साइड में अगर घर के रहेगा क्यारी तो छाँव जाएगा। तो जहाँ पर मैक्सिमम छाँव जा रही हो वहाँ पर हम कंपोस्ट पिट बना सकते हैं। तो जो हमारे घर का जो ऑर्गेनिक वेस्ट है, ऑर्गेनिक, ऐसा नहीं कि पॉलीथीन वॉलीथीन प्लास्टिक व्लास्टिक ले जाकर फेंको, जो ऑर्गेनिक वेस्ट है जैसे सब्जी हो गई, भोजन हो गया, या और भी जो ऑर्गेनिक वेस्ट होते हैं उसको हमें उस, उस कंपोस्ट पिट में डालना चाहिए, जिससे हमें हरी खाद, वो उससे हमें कंपोस्ट मिलता रहे, वर्मी कंपोस्ट, और कायदे से वो मिट्टी में मिला दें तो ऑर्गेनिक बिल्कुल सब्जी तैयार मिलती रहे, ऑर्गेनिक सब्जी। The plot should be provide according to convenience using minimum space. हमें प्लॉट ऐसा प्रोवाइड करना चाहिए जो मिनिमम स्पेस ले, ऐसा नहीं कि कंपोस्ट पिट बनाओ तो बड़ा सा बना दो कंपोस्ट पिट जितना हमें आवश्यकता हो। Creeping vegetable like gourd and other may be trained on the fence और इरेक्टेड Pendants. यह कह रहा है कि हमें जो क्रीपर वाली सब्जियां हैं, जो रेंगने वाली सब्जियां हैं, जैसे मान लो कि लौकी, कोहड़ा, कद्दू, करेला, ये सब जो चीज़ें हैं, इन चीज़ों को लगाने के लिए हम या तो जो बड़े पौधे हैं या तो जो किनारे फेंसिंग की गई है उन्हीं के किनारे लगा दो, जिसे उसी फेंसिंग पे चढ़ा दो, ठीक। तो उसी फेंसिंग में फैल जाएंगी तो हमें ज़मीन भी हमारे नहीं कब्जा करेंगी ज़्यादा और सब्जी भी बराबर देती रहेंगी। अब the area in between the perennial plant may be utilize for short duration shallow rooted annual vegetable like garlic और कोरिएंडर। उसके जो पेरेनियल प्लांट हैं, पेरेनियल प्लांट के बीच में जो एरिया होती है, पेरेनियल प्लांट जैसे मान लो सहजन लगा दिया और करी कढ़ी पत्ता लगा दिया, अब इन दोनों के बीच में जो जगह बची है उसके बीच में हम गार्लिक, कोरिएंडर ये सब लगा सकते हैं, एनुअल जो वेजिटेबल होता है। If the land is limited, preference can be given for growing those vegetable which are costly higher perishable. कह रहे हैं कि हम अगर लैंड हमारे पास कम हो तो हमें सबसे पहले कौन सी क्रॉप उगानी चाहिए जो बाज़ार में महंगी मिलती हो, हाईली पेरिसेबल हो, नॉट इजीली अवेलेबल, मतलब बाज़ार में जल्दी से मिलती ना हो, ठीक। Which can be produce maximum, उसे हमें ज़्यादा प्रोड्यूस करना चाहिए। अब the irrigation channel from the water source and path should be so planned and prepare that it conserve the whole area of the garden for easy operation. हमें जो इरिगेशन चैनल बनाते हैं उसको ऐसा बनाना चाहिए कि जिससे हम आसानी से पूरे गार्डन में सिंचाई कर सकें, हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आज के लिए केवल इतना ही। Kitchen garden आपका समाप्त हो गया। ये बहुत छोटा से है और बहुत आसान सा टॉपिक था जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कभी न कभी किसी न किसी फॉर्म में पूछा जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। धन्यवाद।